नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और अभी जो group d का एग्ज़ाम होने वाला है तो उसके लिए हमारा syllabus क्या रहना है, क्या पढ़ ले, क्योंकि अब टाइम कम बचा हुआ है, तो क्या सब पढ़ ले ताकि आप अच्छा स्कोर कर पाओगे। तो आज हम उसी पे बात करने वाले हैं। वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा ताकि बहुत सारा कुछ क्लियर हो, क्योंकि अगर आप ये चाहते हो कि पुराने पैटर्न पे चले तो वैसा नहीं होगा। ntpc एग्जाम आप देख चुके हो, तो इसीलिए थोड़ा अच्छे से इसको देखते हैं syllabus का। जो आपका बेसिक है ये तो पता ही है कि मैथ के प्रश्न आएंगे, रीजनिंग रहेगा, साइंस रहेगा, CURRENT AFFAIRS, साथ ही इसमें जनरल अवेयरनेस और जीके का भी प्रश्न रहेगा। ऑनलाइन एग्जाम होगा, 90 मिनट मिलता है यानी डेढ़ घंटा, 100 प्रश्न होता है। ntpc में 120 प्रश्न था मेंस वाले में, ठीक ना, पीटी में 100 ही प्रश्न था। सही के लिए एक नंबर मिलेगा, गलत के लिए एक बटे तीन होता है, याद रखिएगा इसको। और तीन फेज में एग्जाम होता है, पहला तो अपना पीटी होगा, उसके बाद जो होता है इसमें फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होता है दौड़ने वाला, उसका बाद में बात करेंगे, और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अभी मेनली हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होता है सी बी टी वन उसकी। पर उससे पहले बता दें, अगर आप टेक्स्ट बुक का सेट लेना चाहते हैं तो अभी मस्त सेल चल रहा है। अगर आप MVO यूज़ कीजिएगा तो आपको मिलेगा 25% तक का डिस्काउंट, यानी एक सौ चौबीस रुपया डिस्काउंट मिलेगा। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहां जिस भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं संभवतः उसको ये कवर करता है। 550 प्लस एग्जाम इसमें दिया गया है और बहुत सारे लोग, अ, यूज़र हैं। अगर आप group d का भी देखो तो 4 लाख से अधिक लोग इसका सेट दे रहे हैं, तो रियल कंपटीशन आपको वहां पता चल पाएगा। तो अभी यूज़ कीजिएगा, ये इस महीने तक का ही सेल है, 25% डिस्काउंट मिलेगा अगर आप MVO कोड यूज़ करते हैं तो। तो अब बात करते हैं सी बी टी वन जो पीटी होने वाला है, इसमें साइंस के प्रश्न रहेंगे 25, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 25 प्रश्न साइंस के रहेंगे, मैथमेटिक्स के भी 25 प्रश्न रहेंगे, मैथमेटिक्स के 25, साइंस के 25। जो रीजनिंग का है वो 30 प्रश्न है, सबसे अधिक वेटेज अगर बात करें तो, आ, रीजनिंग का ही है, और जीके और CURRENT AFFAIRS मिला के 20 प्रश्न है। मतलब सबसे अधिक अगर आप सिक्योर करना चाहते हो नंबर को तो आपका मैथ, रीजनिंग और जो साइंस है यहाँ से आप नंबर को सिक्योर कर सकते हो। CURRENT AFFAIRS के 8 प्रश्न संभवतः 6 से 8 प्रश्न रह सकते हैं, ठीक ना। और जो जीके का प्रश्न रहेगा इस पे बात करेंगे, पर ये सब क्या है सबसे अधिक इंपॉर्टेंट है। पहले बात करते हैं मैथमेटिक्स का। ntpc को ध्यान में रख के ही कीजिएगा। अगर आप पुराने पैटर्न group d को फॉलो कीजिएगा तो थोड़ा बहुत धोखा मिल जाएगा, इसीलिए ntpc में जिससे अधिक प्रश्न आया हुआ था उसको अधिक हम, जैसे ये पूरा जो लिखा गया है वो syllabus के अकॉर्डिंग लिखा गया है, इसमें जो रेड मार्क है उससे अधिक प्रश्न आने का चांस है, इसीलिए इसको पहले कंप्लीट कीजिएगा। जैसे कि एल सी एम एच सी एफ, आप ntpc का हर एक शिफ्ट में ये क्वेश्चन देखे होंगे, साथ ही group d में भी आपको मिल ही जाएगा। मेंसुरेशन का 1 से 2 प्रश्न पक्का मिल जाएगा, एच सी एफ से 1 प्रश्न, जियोमेट्री से भी एक प्रश्न फिक्स है एंगल निकालने वाला, और ट्रिगोनोमेट्री से ntpc में हालांकि 2 प्रश्न आया था, आप इसमें एक प्रश्न का उम्मीद रख सकते हो, जिसे मुख्यतः हाइट एंड डिस्टेंस से हो सकता है, ठीक है ना।
कैलेंडर कैलकुलेटर से प्रश्न नहीं आया इस बार, तो हालांकि ऐसा नहीं छोड़ देना है, थोड़ा बहुत कीजिएगा, बहुत अधिक फोकस नहीं देना है। एस्थेटिक्स जो मीन मीडियन होता है group d में कम चांस है। टाइम एंड वर्क ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये चारों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टाइम एंड वर्क काफ़ी प्रश्न आए थे, दो से तीन प्रश्न आ गया था इससे। जो नल और पाइप वाला होता है इससे भी प्रश्न आता है, इस दोनों में से मतलब चलता रहता है मिक्सअप, कभी इससे प्रश्न आ जाएगा कभी इससे। Time and distance very very important, इसको बिल्कुल भी नहीं, मतलब जितना अच्छे से हो सके उतना अच्छे से कर लीजिएगा टाइम एंड डिस्टेंस को, क्योंकि इससे दो से तीन प्रश्न आ रहे थे। रेशियो प्रोपोर्शन से एक से दो प्रश्न आते हैं, तो टाइम एंड वर्क और pipe and distance, time and distance इसको बहुत अच्छे से करना पड़ेगा। Profit and loss percentage very very important है। एज कैलकुलेशन किसी किसी में आ रहा था, नहीं आ रहा था, तो इसको भी जरूर कवर कीजिएगा। सी I S A काफ़ी मतलब एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन जो आ रहा था, हार्ड क्वेश्चन जिसको कहते हैं, वो आपका सी I S A से और टाइम एंड वर्क से आ रहा था, तो इस दोनों को अच्छे से पढ़िएगा, नए नए टाइप का क्वेश्चन देख देख के, ताकि आपको एग्जाम में कहीं कोई दिक्कत ना हो। बोर्ड मास जो सिंप्लीफिकेशन वाले टाइप का प्रश्न होता है, तो अलजेब्रा का भी था पर आसान प्रश्न था, जैसे इस टाइप का था x square plus one by x वाला इस टाइप का था फोर ये, तो square root fraction decimal BODMAS से काफ़ी हार्डर प्रश्न आ रहा था, तो बोर्ड मास को काफ़ी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, बहुत अच्छे से। फ्रैक्शन में इस टाइप का जैसे वन बाई टू है, टू बाई थ्री है, ऐसे करके दिया रहेगा, कौन छोटा है कौन बड़ा है, ऐसे प्रश्न आते हैं। तो ये सब मैथ का जो प्रश्न है जिसमें रेड कलर वाला है, उसको तो बहुत अच्छे से आपको मतलब एक इसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो रेड कलर मैंने किया हुआ है ना उसको जरूर एक बार बना लीजिए, क्योंकि टाइम तो कम है, इसलिए रेड मार्क वाले को उसमें भी जो टाइम एंड डिस्टेंस है, time and distance, time and work, percentage, C I S I, ये सब mensuration, L C M H C F, इस सबको बहुत अच्छे से कवर करना है। इसके बाद बात करते हैं रीजनिंग का। जो है रीजनिंग में अगर बात करें तो इस बार पजल को नहीं छोड़िएगा, हालांकि group d के syllabus में उतना अच्छे से दिया नहीं था, पर अगर आप देखो ntpc के syllabus में भी नहीं था ये, ठीक ना। फिर भी सेटिंग अरेंजमेंट और पजल मिला के आठ से नौ प्रश्न आ रहे थे ntpc में प्रत्येक सेट में, तो इसीलिए इसको थोड़ा बहुत जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि ये टाइम टेकिंग होता है, प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। कोडिंग डिकोडिंग से भर भर के प्रश्न आता है, दो तीन से तो पक्का समझिएगा। रिलेशन जो ब्लड रिलेशन होता है हंड्रेड परसेंट इससे प्रश्न आता है, डायरेक्शन से भी आता है, जम्बलिंग से भी आता है, जैसे कि दाएं साइड से चाल-, चालीसवें नंबर पे आपका है, बाएं साइड से इकतालीसवें नंबर पे है, तो कितने नंबर हैं इस लाइन में, इस सब टाइप का जो प्रश्न आता है वो। मैथमेटिकल ऑपरेशन जो देखते होंगे, चार बॉक्स दिया रहेगा, इसमें वैल्यू, इसमें वैल्यू, इसमें इसका वैल्यू निकालना है, तो इस सब टाइप का प्रश्न पे अधिक प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में वो अधिक टाइम लेता है। न्यूमेरिकल सीरीज का अलग अलग टाइप से होता है, किसी में ऐड किया होगा, किसी में जोड़ा होगा, घटाया होगा, तो इस पर थोड़ा काम कीजिएगा। हालांकि अगर आप लोग कहिएगा तो टॉपिक वाइज जो होता है, इस बार हम सोचे हैं हालांकि हम भी कि वीडियो बनाएंगे, लेकिन आप लोगों का इच्छा तभी हो पाएगा, ठीक है ना, तो ये आप लोग बताइएगा।
स्टेटमेंट से इस बार भी तीन से चार प्रश्न आ रहा था तो ये पक्का आएगा, इसको जरूर देख लीजिएगा। स्टेटमेंट वाला जो प्रश्न आता है, आर्गूमेंट वाला, सैलोलिज्म से एक प्रश्न आ रहा था, देख लीजिएगा थोड़ा बहुत। और अल्फ़ाबेटिकल सीरीज अगर आपका नंबर याद है, नंबर सिस्टम कंप्लीट है और ए बी सी डी का वैल्यू याद है तो आप इसको बना पाइएगा। मेनली यहाँ पे ये चार जो है ना, इससे बहुत अधिक प्रश्न था और कोडिंग डिकोडिंग से, ये अगर आप कर लोगे क्योंकि मैथमेटिक ऑपरेशन संभवतः बन जाता है सबसे, तो ये दोनों मेनली अच्छे से कर लीजिएगा। ये वाला पार्ट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये वाला पार्ट। अब बात करते हैं साइंस में, तो साइंस में तो बस ये कह दिया जाता है कि टेंथ स्टैंडर्ड का, लेकिन फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का या लाइफ साइंस, इसको इन्वायरमेंट भी आप इसको काउंट कर सकते हो। तो फिजिक्स में कुछ कुछ हालांकि सब इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसका हम टॉपिक वाइज ही अलग से बात करेंगे, क्योंकि कहने के लिए तो पूरा साइंस हो जाता है, पूरा साइंस टेंथ स्टैंडर्ड का, पर इसमें कुछ कुछ पार्ट से अधिक, जैसे साउंड से अधिक प्रश्न आता है group d वाले में, लाइट से अधिक प्रश्न आता है, इलेक्ट्रिसिटी से अधिक आता है, तो इस कुछ कुछ ऐसा है, हीट से अधिक प्रश्न आता है, तो ये सब कुछ कुछ ऐसे टॉपिक है जिससे अधिक प्रश्न आते हैं। केमिस्ट्री में पीरियडिक टेबल से अधिक आता है, रिएक्शन वाले से अधिक आता है, बायोलॉजी वाले में डिजीज से अधिक आता है। तो जिस जिस टॉपिक से अधिक प्रश्न आते हैं उसको हम कोशिश करेंगे इस बार कंप्लीट करने का, और LUCENT का अगर OBJECTIVE होगा तो उस, उस लेसन का नए LUCENT वाले से हम कंप्लीट करवा देंगे, ताकि उसको जरूर देख लीजिएगा। CURRENT AFFAIRS का इस बार का अगर आप ntpc का देखो तो 2021 के सारे प्रश्न आए हुए थे, इस बार 100% 2022 का भी आएगा, क्योंकि अगर आप लास्ट 16-17 का जो एग्जाम हुआ था जून में, इसमें प्रश्न आया हुआ था फरवरी का भी, ठीक है ना। तो आप एन ये group d का जो होगा उसमें आप बिल्कुल उम्मीद रख सकते हो कि कम से कम मार्च तक का प्रश्न आएगा, मार्च अप्रैल तक का प्रश्न आएगा, ठीक है ना। क्योंकि ntpc में क्या हुआ था, फरवरी में एग्जाम होना था, तो इसीलिए वो फरवरी तक का लेके आ गया है, भले एग्जाम लेट हो गया पर क्वेश्चन शायद वही था मेरे ख्याल से। तो इसमें भी मार्च अप्रैल तक का प्रश्न जरूर आएगा, ठीक है ना, जरूर देखिएगा। और 2021 का तो पूरा कंप्लीट करने के बाद भी और 22 का भी ये सब देखना ही पड़ेगा, 4 महीने का। तो इधर जून तक कर लीजिएगा, जून से लेकर अप्रैल तक का पूरा करंट आपको अच्छे से कंप्लीट होना चाहिए। और इसमें भी सबसे अधिक अगर प्रश्न देखें तो स्पोर्ट्स से काफ़ी अधिक प्रश्न आ रहा था। स्पोर्ट में प्राइज़ की बात करें, प्राइज से बहुत अधिक प्रश्न आ रहा था। साइंस टेक से इसरो कुल मिला के एक प्रश्न आ रहा था, पुराना वाला भी पर आ रहा था प्रश्न। आर्ट एंड कल्चर स्टेटिक वाला काफ़ी अधिक आ रहा था, आर्ट एंड कल्चर जो जीके का पोर्शन होता है। पर्सनैलिटीज वही पर्सन इन न्यूज़, तो ये 1 से 2 प्रश्न आ रहा था, पर ये स्पोर्ट और प्राइज इसी में मेनली पर्सनैलिटीज भी काउंट कर लीजिए। इकोनॉमिक्स अगर स्टेटिक वाला बात करें तो 2 से 3 प्रश्न आ रहा था, ठीक ना। पॉलिटिक्स से काफ़ी अधिक प्रश्न आ रहा था, पॉलिटिक्स जो है मतलब 2 तो अनुच्छेद ही आ रहा था, तो इसमें भी 1 से 2 प्रश्न जरूर आएंगे group d वाले में भी। और भी जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जैसे कि ज्योग्राफी से हालांकि कम प्रश्न आ रहा था, 1 से 2 प्रश्न ही आ रहा था, पर प्रश्न आ रहा था, ठीक है ना। इसमें आर्ट एंड कल्चर, तो इस सब में तो जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है आप, हालांकि हम भी टॉपिक करेंगे, लेकिन जो ये सब प्राइज वाइज वाला बात किया ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। पॉलिटिक्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सब इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स, इकोनॉमिक्स और आर्ट एंड कल्चर, इस तीनों को जरूर कर लीजिएगा। हिस्ट्री भले ही आप छोड़ दो, हिस्ट्री छोड़ दो, ज्योग्राफी छोड़ दो, लेकिन कल्चर, आर्ट एंड कल्चर जो है, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिक्स, ये तीनों जरूर कर लेना। CURRENT AFFAIRS में स्पोर्ट्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी और ये प्राइस व्राइज जो है वो सब जरूर कर लीजिएगा। और एक चीज़ लास्ट में बता दें कि टेक्स्ट बुक का मैं कहता हूँ, पर एक चीज़ दिमाग में रखिएगा, आप अगर सेट तैयारी कर रहे हैं एक पे कभी भी डिपेंडेंट नहीं होइए, दो चार प्रैक्टिस सेट ले लीजिए, क्योंकि अगर आप एक ले रहे हैं ना तो आपका जो दृष्टि मतलब दृष्टिकोण होता है वो एक टाइप का हो जाएगा, समझ रहे हैं इस बात को। तो इसीलिए वेरियस मतलब प्रैक्टिस सेट लीजिए ताकि आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे अलग-अलग आइडिया लगेगा, सही तरीके से आप एग्जाम दे पाइएगा। ओके, इस बात को समझिए। और अगर टेक्स्ट बुक का लीजिएगा तो MVO यूज़ कीजिएगा, आपको डिस्काउंट मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।